286 दो साल बाद। अब तक आप लोगों ने पढ़ा। नैना की बात सुनकर प्रेम भी बहुत खुश हो जाता है और प्रेम फोन कट करके पीछे पलता है तो मन्नत ख्वाहिश को अपने हाथों से खाना खिला रही थी। प्रेम मन्नत के पास जाता है और मन्नत का हाथ पकड़कर मन्नत के सीने से लग जाता है। प्रेम के इस तरह अचानक मन्नत के गले लगने से मन्नत भी हैरान हो जाती है, लेकिन तभी प्रेम की आवाज़ मन्नत के कानों में सुनाई देती है। नंदनी को होश आ गया है। वाइफी नंदिनी ठीक है, कुछ ही दिनों में नंदनी को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज भी मिल जाएगा। प्रेम की बात सुनकर मन्नत भी बहुत खुश हो जाती है और मन्नत भी प्रेम के सीने से लग जाती है। अब आगे दूसरी तरफ लंदन में लंदन में इस समय शाम हो रही थी और अंश अपने अपार्टमेंट के छत पर खड़ा था और डालते सूरज को देख रहा था। अंश के एक हाथ में काफ़ी का मग था और अंश की आंखें बिना किसी एक्सप्रेशन के पास सूरज को ढलते हुए देख रही थी और तभी अंश का फ़ोन रिंग करता है। अंश अपनी जेब से फ़ोन निकाल कर देखता है तो उसे पर नैना बेस्टी लिखा आ रहा था। अंश कॉल उठना है और फ़ोन को अपने कान पर लगा लेता है। अंश ने अभी हेलो ही बोला था कि दूसरी तरफ से नैना की खुशी से भरी आवाज़ आती है। हेलो अंश, नंदनी को होश आ गया है। नंदिनी अब बिल्कुल ठीक है, जल्द ही उसे डिस्चार्ज भी मिल जाएगा। तुम्हारे ऊपर लगाया इल्जाम जल्द ही साफ हो जाएगा और तुम देखना भैया तुम्हें माफ कर देंगे और जल्द ही इंडिया वापस बुला लेंगे। नैना की बात सुनकर अंश के चेहरे का भाव बिल्कुल नहीं बदलता और तभी अंश नैना से कहता है, नहीं बुआ जी आप मैं इंडिया वापस नहीं आऊँगा क्योंकि अगर मैं इंडिया वापस आया तो बहुत लोगों को बहुत परेशानी हो जाएगी। अंश की बात सुनकर नैना के चेहरे की खुशी एकदम से गायब हो जाती है और अंश आगे कहता है, पर आप परेशान मत होना बुआ जी, मैं वंश को जल्द ही इंडिया वापस भेज दूंगा। वंश जल्द ही इंडिया वापस आ जाएगा। नैना अंश को समझाते हुए कहती है, अंश ऐसे किसी की बातों को दिल से नहीं लगते। तुम्हें पता है तुम्हारे जाने के बाद पूरा घर सूना हो गया है, किसी के चेहरे पर कोई मुस्कुराहट नहीं है। जिद मत करो बेटा, वापस आ जाओ। अंश सूरज को देखते हुए ही कहता है, बुआ जी मेरी क्लास का टाइम हो गया है, मुझे जाना होगा, मैं आपसे बाद में बात करता हूँ। और इतना बोलकर अंश बिना नैना की कोई बात सुने फोन कट कर देता है और फोन को अपनी जेब में रखकर वापस से सूरज को देखते हुए कहता है, अच्छा होगा इस जिंदगी में तुम दोबारा कभी मेरे सामने नो, क्योंकि अगर तुम मेरे सामने आई तो इस बार तुम अंश का वो रूप देखोगी जिसे तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा। तुम ठीक हो गई हो, अच्छी बात है, और दुआ करना कि दोबारा तुम्हारा सामना अंश सिंघानिया से कभी ना हो। तुम्हारी वजह से मैंने अपनी जिंदगी की सबसे प्रेशियस चीज़ खोई है। तुम्हारी वजह से मेरे पिता की आंखों में आंसू आए। तुम्हारी वजह से मेरे पिता को अपने बेटे की जुदाई का दर्द सहना पड़ा।
तुम्हारी वजह से मेरे पिता एयरपोर्ट पर होते हुए भी मुझसे मिल नहीं पाए। तुम्हारी वजह से मेरी माँ मेरे लिए तड़प रही है। तभी वंश की पीछे से आवाज़ आती है, अगर तुम्हें मामा जी और मामी के लिए इतना ही बुरा लग रहा है तो तुमने इंडिया वापस आने से मना क्यों किया? क्यों तुम इंडिया वापस नहीं जाना चाहते? क्योंकि मैं जानता हूँ, अगर मैं इंडिया वापस गया तो मैं खुद को कंट्रोल नहीं कर पाऊंगा और अपने गुस्से के चलते पता नहीं नंदिनी के साथ क्या कर बैठा हूँ, इसीलिए मैं इंडिया नहीं जाना। और वैसे भी दो साल बाद तो हम लंदन आने ही वाले थे अपनी हाई स्टडीज़ के लिए, तो अब मैं अपनी स्टडीज़ कंप्लीट करने के बाद ही इंडिया वापस जाऊंगा। लेकिन तुम्हें इंडिया वापस जाना चाहिए। मेरी वजह से तुम क्यों बुआ जी को परेशान कर रहे हो? और अब तो वैसे भी सब ठीक हो गया है, तो तुम्हें इंडिया वापस चले जाना चाहिए। अंश की बात सुनकर वंश अंश के बराबर में आकर खड़ा हो जाता है और वंश अपनी पेंट की जेब में हाथ डालकर ढलते सूरज को देखते हुए कहता है, ऐसा तुम्हें लगता है अंश की सब कुछ ठीक हो गया है, लेकर कुछ भी ठीक नहीं है। सब कुछ पहले की तरह ही बर्बाद है। जिस तरह से तुम सबसे नज़र नहीं मिलना चाहते, इस तरह से मैं भी किसी से नज़र नहीं मिल पाऊंगा। मत भूलो, जिस गलती की सज़ा तुम्हें मिल रही है उस गलती का बराबर का हिस्सेदार मैं भी हूँ। जो गलती तुमने की है वही गलती मैंने भी की है और जो सज़ा तुम्हें मिली थी वही सज़ा मुझे भी मिली थी। जिस गुस्से को तुम अपने अंदर महसूस करते हो, इस गुस्से को मैं भी अपने अंदर महसूस करता हूँ। और रही बात माँ की, तो माँ को संभालने के लिए वहाँ पर पाप है और मामी और मामा भी है, और यहाँ पर सिर्फ हम दोनों हैं एक दूसरे को संभालने के लिए भी और एक दूसरे का सहारा बनने के लिए भी। मत भूलो, अंश का वजूद वंश से है और वंश का वजूद अंश से है। अंश और वंश एक दूसरे से अलग नहीं है। वंश की बात सुनकर अंश के चेहरे पर हल्की सी मुस्कान आ जाती है और अंश अपने एक हाथ की मुट्ठी बनाकर वंश के सामने कर देता है, तो वंश भी अपने दूसरे हाथ की मुट्ठी बनाकर अंश की हाथ की मुट्ठी पर मरता है और फिर दोनों मुस्कुराते हुए ढलते सूरज को देखने लगते हैं। दूसरी तरफ एक आलीशान होटल के एक आलीशान कमरे में एक औरत और एक आदमी बिस्तर पर लेटे हुए थे। उनके जिस्म पर एक भी कपड़ा नहीं था। दोनों के जिस्म आपस में उलझे हुए थे और दोनों ही इंटीमेट हो रहे थे। मदहोशी भरी आवाज पूरे कमरे में घूम रही थी। लड़का और लड़की काफी पैशन के साथ एक दूसरे से इंटीमेट हो रहे थे। औरत और आदमी दोनों काफी देर से इंटीमेट हो रहे थे, इसीलिए लड़की काफी थक चुकी थी और लड़की अब लड़के के सीने पर हाथ रखकर अपनी थकी आवाज में कहती है, बस करो रजत, कितना करोगे, अब मैं थक चुकी हूँ, मुझे और नहीं होगा। औरत की बात सुनकर आदमी ना चाहते हुए भी रुक जाता है और औरत के माथे को चुमते हुए कहता है, नालंदा तुम्हें अपना स्टेमिना बढ़ता चाहिए, तुम बहुत जल्दी थक जाती हो, अगर तुम ऐसे ही थक जाओगी तो मेरा स्टेमिना मैच कैसे करोगी? जी हाँ, ये औरत कोई और नहीं बल्कि नालंदा थी, नालंदा अखिल की पहली बीवी। नालंदा गुस्से में रजत के सीने पर हाथ रखकर रजत को धक्का दे देती है और खुद रजत के ऊपर चढ़कर बैठ जाती है।
नालंदा रजत की छाती पर हाथ रखकर गुस्से में कहती है, नालंदा का स्टेमिना इतना है कि तुम्हारी सारी एनर्जी खत्म हो जाएगी, लेकिन नालंदा नहीं रुकेगी। नालंदा अभी तुम्हें इसलिए रोती है क्योंकि तुमने अभी तक अपना वादा पूरा नहीं किया है। मैं तुमसे कहा था कि मुझे अखिल और आरती दोनों की ही मौत देखनी है। उनके बीच में इतनी बड़ी दरार पैदा करी थी, लेकिन उसे आखिर में न जाने उसे आरती पर कैसा जादू किया है कि उसने मेरी एक नहीं सुनी और अभी तक उसके साथ है। और मुझे तो अखिल का भी समझ में नहीं आता जो इंसान एक लड़की के साथ दो महीने नहीं गुजार सकता। उसने एक लड़की के साथ इतने साल गुजार दिए और अभी तक इस लड़की के साथ है और उसे लड़की को छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। और मुझे ये बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता। मैंने अखिल को अपना बनाने के लिए ना जाने क्या क्या किया था, फिर उसे अपना बना भी लिया था, लेकिन छह महीने के बाद ही अखिल ने मुझे तलाक दे दिया और उसे वक्त मैं कुछ कर भी नहीं पाई। अखिल ने मुझे सीधी सीधी धमकी दी थी कि अगर मैंने उसे तलाक नहीं दिया तो वो मुझे जान से मार देगा और मैं उसे समय कुछ नहीं कर पाई। लेकिन अब मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। मुझे अखिल को हंसता हुआ नहीं देखना। मैं चाहती हूँ कि आखिर मेरी आंखों के सामने तड़प तड़प कर मार मैं उसे बर्बाद कर देना चाहती हूँ। मैं उसे और आरती को अपनी आंखों के सामने मारता हुआ देखना चाहती हूँ। रजत नालंदा के अंदर इंटर होता है और नालंदा की कमर को पढ़कर हिलने लगता है। नालंदा भी नालंदा भी अपनी कमर को हिलाते हुए रजत के ऊपर हल्का हल्का हिलने लगती है। रजत इंटीमेट होते हुए ही नालंदा से जाता है। जैसा तुम चाहती हो वैसा ही होगा, लेकिन अभी तुम्हें थोड़ा पेशेंट रखना होगा क्योंकि अखिल कोई छोटा मोटा आदमी नहीं है, एक जानी मानी हस्ती है। अखिल बिजनेस वर्ल्ड में दूसरे नंबर पर आता है। उसकी पावर काम नहीं है। अगर हमने बिना किसी प्लानिंग के या बिना सही वक्त के अखिल के ऊपर हाथ डाला तो हमें मुंह की खानी पड़ेगी और शायद हम अखिल से बदला लेने के लिए जिंदा ही ना बचे, क्योंकि आखिर हमें जिंदा नहीं छोड़ेगा। इसीलिए हमें सही मौके का इंतजार करना होगा। अगर सही वक्त पर हथौड़ा नहीं चलाओगे तो धार कभी नहीं आएगी और बिना धार के खंजर किसी काम का नहीं होता। नालंदा उदास होकर रजत के सीने पर अपना कर रख लेती है और अपनी उदास भरी आवाज में रहती है, ना जाने वह वक्त कब आएगा। रजत नालंदा की कमर को सहलाते हुए कहता है, आएगा, ऐसा वक्त भी जरूर आएगा जब अखिल बेबस होगा और तुम उसकी बेबसी का मजा लोगी। और फिर रजत नालंदा को पलक पर बिस्तर पर गिरा देता है और खुद उसके ऊपर आ जाता है और वापस से नालंदा में इंटर होकर उसके साथ इंटीमेट होने लगता है। नालंदा इस वक्त जिस आदमी के साथ इंटीमेट हो रही थी वह अंडरवर्ल्ड का किंग है और रजत अच्छे से जानता है अखिल कोई मामूली इंसान नहीं है। उसे अगर डायरेक्टली तुम भीड़ जाओगे तो तुम सबसे बड़े बेवकूफ़ होगी। इसीलिए रजत सही मौके का इंतजार कर रहा था। अंडरवर्ल्ड की दुनिया में रजत किंग है। हर एक इलीगल काम में रजत का हाथ होता है। लड़कियों की स्मगलिंग करना, ड्रग्स की स्मगलिंग करना, जो गोल्ड की स्मगलिंग करना, हर इलीगल काम रजत के इशारों पर होता है।
बड़े से बड़े अमीर लोग या फिर पावरफुल लोगों को भी रजत में चुटकियों में गायब कर दिया था। किसी भी इंसान को मारना रजत के लिए भी कोई बड़ी बात नहीं थी। लड़कियां उसकी सबसे बड़ी कमजोरी थी। खूबसूरत लड़कियां उसे हर रात अपने बिस्तर पर चाहिए थी और सबसे बड़ा इलीगल काम उसका ह्यूमन ट्रैफिकिंग का था। लगा था कि सब कुछ ठीक हो गया है, जिंदगी वापस से अपनी पटरी पर आ गई है, लेकिन एक और खतरा था जो अखिल, आरती, नंदिनी और वेदिका की जिंदगी पर घूम रहा था और इस बात से अनजान सभी लोग वापस से अपनी अपनी में व्यस्त हो गए थे। सभी लोग अपनी अपनी जिंदगी में बिजी होकर अपनी जिंदगी को एंजॉय कर रहे थे। वक्त फिर से अपने समय से गुजरने लगा था और ऐसे ही देखते हुए दो साल गुजर गए। अंश और वंश का स्कूल कंप्लीट हो चुका था। आंसर वंश अपनी कॉलेज में जाने के लिए तैयार थे और आज उनके कॉलेज का पहला दिन था। मन्नत और नैना अपनी बेटी के रिजल्ट से बहुत खुशी क्योंकि अंश और वंश दोनों ने ही पूरे स्कूल में टॉप किया था और उसके बाद हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने खुद अंश और वंश को ज्वाइनिंग लेटर भेजा था। उनकी तरफ से इनविटेशन आया था कि अंश और वंश उनकी यूनिवर्सिटी को ज्वाइन करें। मन्नत विला में चारों तरफ ही खुशियों का माहौल था। सभी लोग डाइनिंग टेबल पर बैठकर ब्रेकफास्ट कर रहे थे। ब्रेकफास्ट करने के बाद प्रेम और विजय हॉल में आ जाते हैं। आज संडे था, इसीलिए प्रेम ने अपने ऑफिस की छुट्टी रखी थी और प्रेम आज अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने वाला था। विजय ने भी अपने ऑफिस की छुट्टी रखी थी और विजय भी सभी के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए घर पर ही रुका हुआ था और जैसे ही प्रेम ने टीवी ऑन किया था उसे पर चल रही न्यूज़ को देखकर प्रेम और विजय दोनों ही हैरान रह जाते हैं। उनके पैरों के नीचे से जैसे जमीन खिसक जाती है और उन्हें अपनी आंखों पर विश्वास नहीं होता। प्रेम और विजय को इतना हैरान देखकर नैना और मन्नत भी प्रेम और विजय के पास आते हैं और न्यूज़ को देखने लगते हैं। न्यूज़ को देखकर मन्नत और नैना की भी आंखें हैरानी से बड़ी हो जाती है। उन्हें भी विश्वास नहीं होता टीवी पर चल रही न्यूज़ को देखकर। च 289 आरती और अखिल की मौत। अब तक आप लोगों ने पढ़ा। और विजय भी सभी के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए घर पर ही रुका हुआ था और जैसे ही प्रेम ने टीवी ऑन किया था उसे पर चल रही न्यूज़ को देखकर प्रेम और विजय दोनों ही हैरान रह जाते हैं। उनके पैरों के नीचे से जैसे जमीन खिसक जाती है और उन्हें अपनी आंखों पर विश्वास नहीं होता। प्रेम और विजय को इतना हैरान देखकर नैना और मन्नत भी प्रेम और विजय के पास आते हैं और न्यूज़ को देखने लगते हैं। न्यूज़ को देखकर मन्नत और नैना की भी आंखें हैरानी से बड़ी हो जाती है। उन्हें भी विश्वास नहीं होता टीवी पर चल रही न्यूज़ को देखकर। अब आगे मन्नत और नैना टीवी पर चल रही न्यूज़ को देखकर अपने दोनों हाथों को अपने मुंह पर रख लेती है और अविश्वसनीय के साथ अपनी गर्दन में हिलने लगती है। टीवी पर दो तस्वीर दिखाई जा रही थी और उसी के साथ न्यूज़ एंकर बोल रहा था, जी हाँ, आपको भी देखकर विश्वास नहीं हो रहा होगा। शहर के अच्छे खासे जान आई मानी हस्ती अखिल अरोड़ा और उनकी वाइफ आरती अरोड़ा की कल रात किसी ने बड़ी ही बेरहमी से हत्या कर दी है।
इस वक्त हम उनके पार्थिव शरीर के पास है। यहाँ से गुजर रहे लोगों ने ही नज़दीकी पुलिस थाने में खबर दी थी कि यहाँ पर दो लाश पड़ी हुई है, जिन्हें देखकर साफ पता चल रहा है कि किसी ने बड़ी ही बेरहमी से शायद अपनी निजी दुश्मनी निकालने के लिए उनकी हत्या करी है। मिस्टर अखिल अरोड़ा की पीठ पर चार गोलियां के निशान हैं और उनकी पीठ पर दिल के पास किसी ने बहुत ही बड़े खंजर से उनके दिल पर वार किया है। उनके हाथों को भी बहुत बुरी तरीके से जख्मी किया गया है और उनकी वाइफ की बात की जाए तो उनके साथ भी बड़ी ही बेरहमी हुई है। किसी ने उनके साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करी है। उनके ब्लाउज काफ़ी जगह से फटा हुआ दिख रहा है, लेकिन उनकी हालत को देखकर पता चल रहा है कि जबरदस्ती करने की कोशिश तो की गई है, लेकिन शायद वह व्यक्ति जबरदस्ती करने में कामयाब नहीं हो पाया है। लगता है शायद मिसेस अरोड़ा ने अपनी इज्जत गंवाने से बेहतर अपनी जान गंवाना ही बेहतर समझा। उनके सीने के बीचों बीच गोली लगी है। ऐसा लगता है जैसे उन्होंने खुद को गोली मारी हो। और हमें सूत्रों के अनुसार पता चला है कि उनकी दोनों बेटियां और उनका बेटा भी लापता है। उनका भी कुछ पता नहीं चला है। शायद उनके दुश्मनों में या तो उनके बच्चों को भी मार दिया है या फिर उनकी दोनों बेटियों को अपने साथ लेकर चला गया है। विजय प्रेम के कंधे पर हाथ रखकर टीवी को देखते हुए ही कहता है, आखिर ऐसा कौन कर सकता है किसने अखिल अरोड़ा जैसी इतनी बड़ी हस्ती को इतनी बेरहम वाली मौत दी है। प्रेम जिसकी आंखों में गुस्सा उतर आया था और चेहरा गुस्से से काला पड़ चुका था। प्रेम ने रिमोट को अपने हाथों में इतना कसकर पकड़ था कि कुछ ही पलों में रिमोट के भी टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। प्रेम बहुत ही गुस्से में और अपनी शरद आवाज में कहता है, ये जिस किसी ने भी किया है वह दुनिया के किसी भी कोने में जाकर छुप जाए, मैं उसे पाताल से भी ढूंढ निकलेगा। प्रेम की बात पर मुझे भी अपनी गर्दन हाँ में दिला देता है और फिर प्रेम और विजय दोनों ही तेज कदमों से घर से बाहर निकल जाते हैं। दूसरी तरफ आरती और नैना दोनों ही सोफे पर धाम से बैठ जाते हैं, क्योंकि यह सदमा उन दोनों के लिए ही बहुत बड़ा सदमा था और शाम में चल रही नहीं उसको देखकर उनका दिल भी सहम गया था। और अब दोनों को उन मासूम सी प्यारी बच्चियों की भी फिक्र हो रही थी जिनका कुछ आता पता ही नहीं था। दूसरी तरफ एक अंधेरे कमरे में एक अंधेरे कमरे में सोलह साल की लड़कियां बेहोश पड़ी हुई थी। उनके हाथ और पैर बंधे हुए थे। आंखों पर भी काला रंग का कपड़ा बंधा हुआ था। उनकी नाक से और होठों के किनारे से और कानों से भी खून बह रहा था। लड़कियों के कपड़े फटे हुए थे और बाल पूरी तरह से बिखरे हुए थे। लड़कियों के सर से भी खून बह रहा था। हाथों के ऊपर भी काफी जख्म बने हुए थे। ऐसा लग रहा था जैसे लड़कियों के हाथों को किसी ने अपने पैरों के नीचे कुचल दिया हो। लड़कियों के पैरों में भी बहुत जख्मी में थे। कांच के टुकड़े और कांटों से लड़कियों के पर पूरी तरह से जख्मी थे। च 290 अंधेरी काल कोठरी। अब तक आप लोगों ने पढ़ा। एक अंधेरे कमरे में 16 साल की लड़कियां बेहोश पड़ी हुई थी।
उनके हाथ और पैर बंधे हुए थे। आंखों पर भी काला रंग का कपड़ा बंधा हुआ था। उनकी नाक से और होठों के किनारे से और कानों से भी खून बह रहा था। लड़कियों के कपड़े फटे हुए थे और बाल पूरी तरह से बिखरे हुए थे। लड़कियों के सर से भी खून बह रहा था। हाथों के ऊपर भी काफी जख्म बने हुए थे। ऐसा लग रहा था जैसे लड़कियों के हाथों को किसी ने अपने पैरों के नीचे कुचल दिया हो। लड़कियों के पैरों में भी बहुत जख्मी में थे। कांच के टुकड़े और कांटों से लड़कियों के पर पूरी तरह से जख्मी थे। अब आगे उस अंधेरे से काल कोठरी में रोशनी की एक किरण नहीं आ रही थी और दो सोलह साल की मासूम सी लड़कियां उस कमरे में बेहोश पड़ी हुई थी। उनका पूरा जिस्म जख्म से भरा हुआ था और तभी अचानक से दरवाज़ा खुलता है और कमरे में रोशनी फैल जाती है। लेकिन लड़कियां इतनी बेहोश थी कि रोशनी अंधेरे से उन्हें कोई फर्क ही नहीं पड़ता और तभी दो आदमी अपने हाथों में बाल्टी में पानी लेकर आते हैं जिसमें नमक खोला गया था और उन पानी से भारी बाल्टियों को उन दोनों लड़कियों के चेहरे पर फेंक कर मारते हैं। पानी को चेहरे पर पड़ते ही दोनों लड़कियां होश में आ जाती है और उनके जख्मों में नमक के पानी से बेहिसाब बेइंतहा दर्द होने लगता है। उनके पूरे शरीर में दर्द की तेज लहर दौड़ जाती है। उनके जख्म ऐसे लग रहे थे जैसे किसी ने जला दिए। दोनों लड़कियां होश में आते ही चिल्लाती हैं, पापा। दूसरी तरफ प्रेम गाड़ी में बैठकर कहीं जा रहा था। प्रेम इस वक्त किसी से फोन पर बात कर रहा था और उसके चेहरे पर बहुत ही गुस्सा झलक रहा था। प्रेम का पूरा चेहरा गुस्से में काला पड़ चुका था, लेकिन अचानक से प्रेम के कानों में किसी की दर्द भरी आवाज़ सुनाई देती है, जैसे किसी ने उसे पापा का कर पुकारा हो और प्रेम को अपने सीने में बेइंतहा दर्द महसूस होने लगता है। जैसे इतना दूर होने के बावजूद भी प्रेम को उन दोनों मासूम बच्चों की आवाज़ अपने दिल तक उतरती हुई महसूस हो रही थी। प्रेम अपने दिल पर हाथ रखकर अपनी आंखें बंद कर लेता है और अपने गुस्से को कंट्रोल करते हुए अपने मन में कहता है, तुम जहां कहीं भी हो फिक्र मत करो, मैं तुम्हें बहुत जल्द ढूंढ कर निकलूंगा। तुम मेरे दोस्त की आखिरी निशानी हो, मुझे पता है तुम जिंदा हो। यह एहसास मुझे इस बात का यकीन दिला रहा है कि तुम जिंदा हो और इस वक्त बहुत तकलीफ में हो, लेकिन हौसला रखना। तुम्हारा एक पिता का साया तुम्हारे सर से उठा है, लेकिन एक और पिता है तुम्हारा इस दुनिया में जो तुम्हें कुछ नहीं होने देगा। प्रेम और विजय दोनों ही अखिल और आरती की बेटियों को ढूंढने के लिए जमीन आसमान एक कर देते हैं, लेकिन नंदिनी और वेदिका का पता नहीं चलता। प्रेम और विजय ने अखिल और आरती के तीनों बच्चों को ढूंढने की बहुत कोशिश की, लेकिन दोनों ही नाकामयाब रहे और ऐसे ही वक्त फिर से तेजी से गुजरने लगता है। प्रेम और विजय नंदिनी और वेदिका को ढूंढ रहे थे और उन्हें ढूंढते हुए आज पूरा एक महीना हो चुका था, लेकिन अभी तक किसी का कुछ पता नहीं चला था। और प्रेम इस बात से भी बहुत ज़्यादा इरिटेट था कि अभी तक प्रेम इस बात के बारे में भी पता नहीं लग पाया था कि अखिल और आरती को किसने बेरहमी से मारा था। दूसरी तरफ एक अंधेरे कमरे में आज उन दोनों लड़कियों को उसे अंधेरे कमरे में रहते हुए पूरा एक महीना हो चुका था और उनके कमजोर शरीर के साथ साथ उनकी हिम्मत ने भी दम तोड़ दिया था। अब उन दोनों लड़कियों के शरीर में सिर्फ जान नाम के लिए ही थी।
वरना उनके जिसमें ना तो जान बची थी, न ही कोई उम्मीद और ना ही कोई हिम्मत, वो लड़कियां अंदर तक टूट चुकी थी। एक आदमी अंधेरे कमरे का दरवाज़ा खोलता है और हाथ में दो खाने की प्लेट लेकर अंदर आता है। दरवाज़ा खुलने से रोशनी दोनों लड़कियों के चेहरे पर पड़ती है। अचानक से आई रोशनी से दोनों लड़कियों की आंखें एकदम से बंद हो जाती हैं और अपनी आंखों में आई तेज रोशनी की वजह से दोनों लड़कियां अपना हाथ अपनी आंखों के पास कर लेती है। आदमी धीरे से चलकर उन लड़कियों के पास आता है और फिर पंजों के बल बैठकर उन दोनों लड़कियों के सामने खान की थाली को सरकते हुए कहता है, एक महीने से इस कमरे में बंद पड़ी हो और अभी तक हिम्मत टूटी नहीं है। तुम्हारी अपनी यह फालतू की जिद छोड़ दो और जैसा मलिक साहब कहते हैं वैसा करो, वरना जंगली भेड़ियों के आगे फेंक देंगे तुम दोनों लड़कियों को और तुम जैसी मासूम कमजोर लड़कियां उन भेड़ियों का सामना नहीं कर पाएंगे। तुम जानती नहीं हो, यहाँ पर औरतों का बाजार लगता है और तुम जैसी लड़कियों की अकड़ यहाँ हर रोज तोड़ी जाती है। और फिर वह आदमी दोनों लड़कियों को ऊपर से लेकर नीचे तक अपनी गहरी नज़रों से देखते हुए कहता है, वैसे तुम दोनों लड़कियां दिखने में काफ़ी छोटी हो, पंद्रह सोलह साल की ही लग रही हो और इस हिसाब से अभी तक तो तुम्हारी नाक भी नहीं उतारी होगी, मतलब कि अभी तक तुमने किसी के साथ रिश्ता नहीं बनाया होगा, मतलब तुम अभी तक वर्जिन हो, किसी के साथ सोई नहीं हो, तुम्हारी सील अभी टूटी नहीं है। लेकिन हाँ, एक बात तो है, कोई तुम्हें एक बार देख ले तो तुम्हें चखे बगैर रह नहीं पाएगा। हो बड़ी खूबसूरत माशाल्लाह, ऊपर से नीचे तक कयामत हो कयामत, न जाने किसके बिस्तर की शोभा बड़ा होगी। लेकिन हमारे मालिक साहब का एक उसूल है, अठारह साल से कम उम्र की लड़कियों का हमारे मालिक साहब धंधा नहीं करते। तो अभी तुम्हारे पास एक दो साल है और यह एक दो साल तुम्हें ट्रेन किया जाएगा कि मर्दों को कैसे खुश किया जाता है, कैसे उन्हें बिस्तर पर सुकून पहुंचाया जाता है, उन्हें सेटिस्फाई किया जाता है। उसे आदमी की बातें सुनकर दोनों लड़कियों को अंदर ही अंदर बहुत ज़्यादा घिन आ रहे थे। तभी एक और आदमी आता है और दरवाजे को खटखटाते हुए उसे आदमी से कहता है, आप क्या सारा टाइम इन्हीं लड़कियों के पास बैठा रहेगा और लड़कियों को खाना नहीं देना है क्या? चल जल्दी और लड़कियों को भी खाना देना है। तभी वह आदमी दरवाजे पर खड़े आदमी से चिल्लाकर कहता है, खाना देने का काम मेरा है और मैं खाना सबको दे दूंगा, तू जाकर अपना काम कर, समझा। इसके बाद दरवाजे पर खड़ा आदमी कुछ नहीं कहता और वहां से चुपचाप चला जाता है। तभी दूसरा आदमी वापस से दोनों लड़कियों की तरफ देखकर कहता है, अगर अपनी जिद छोड़कर मलिक साहब की बात सुनोगे तो जल्द ही तुम्हें इस अंधेरी काल कोठरी से छुटकारा मिल जाएगा और तुम भी बाहर की दुनिया को देख पाओगी। इसीलिए अपनी यह बेकार की जिद छोड़ो और हमारे साथ हमारी दुनिया में मिल जाओ, उसी में तुम्हारा फायदा है। पर ना इसी तरह इसी काल कोठरी में सड़ सड़ कर मर जाओगी और किसी को तुम्हारा ख्याल नहीं आएगा और नहीं तुम्हारे मरने से किसी को कोई फर्क पड़ेगा। इतना बोलकर वह आदमी भी एक नज़र दोनों लड़कियों को देखा है और फिर वहां से चला जाता है। और फिर से उसे कॉल कोठारी का दरवाज़ा बंद हो जाता है और पूरे कमरे में अंधेरा छा जाता है। कमरे में बस हल्के लाल रंग के छोटे बल्ब की रोशनी दिखाई दे रही थी।
दोनों लड़कियां थाली में रख खाने को देखने लगते हैं। खाने को देखकर दोनों लड़कियों की आंखों में आंसू आ जाते हैं क्योंकि जब तक उनके सर पर पिता का साया था, उनके पसंद का खाना उनके सामने होता था। एक दर्द, एक तकलीफ, एक आंसू तक उनकी आंखों से नहीं निकलता था और आज उनकी हालत ऐसी थी कि वह दोनों किसी से अपनी हालत का जिक्र भी नहीं कर सकती थी। दर्द का पहाड़ उनके सर पर टूट गया था। थाली में कुछ चावल, दो रोटी और एक कटोरी में दाल थी। दोनों लड़कियां हाथ बढ़ाकर खाने को जैसे ही छूती है, दोनों के हाथों में बहुत दर्द होता है क्योंकि उनके हाथ अभी भी जख्मी थे। इसीलिए लड़कियां वापस से अपने हाथ को पीछे खींच लेती है, लेकिन पेट में लगी भूख की आग के आगे दोनों लड़कियां बेबस होकर खाना खाने लगती है। खाने में नमक नहीं था और सिर्फ मिर्च ही मिर्ची डाली हुई थी। दोनों लड़कियां इस तरह का खाना पूरे एक महीने से एक खा रही थी। खाना खाते वक्त उनकी आंखों से आंसू निकल रहे थे, लेकिन मजबूरी उन्हें उसे खाने को खाने के लिए मजबूर कर रही थी। लेकिन आज उन दोनों लड़कियों ने ठान लिया था कि अब से उन दोनों का मकसद सिर्फ यहाँ से बाहर निकलने का होगा, चाहे उन्हें इसके लिए कुछ भी करना पड़े। उन्हें अपने भाई को ढूंढना है और इस नरक वाली जिंदगी से बाहर निकलना है।